Hey guys, welcome back to my channel pentesthint। और आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं about the AWS GOAT SSRF। So हमने पिछले वीडियो में देखा था AWSGOAT क्या है, क्लाउड सिक्योरिटी कैसे वर्क करती है आपके, उसका कंसेप्ट क्या है, फंडामेंटल्स क्या क्या है और AWSGOAT को सेटअप कैसे किया जा सकता है। तो अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो इसी Playlist के अंदर आप वीडियो स्टार्टिंग से चेक कर सकते हैं। अदरवाइज हाँ, आज के इस वीडियो में हम लोग देखते हैं SSRF vulnerability के बारे में। सो SSRF vulnerability exploit करने के लिए, जो कि है हमारी Server Side Request Forgery, कि सर्वर साइड से हमारे पास हम रिस्पॉन्स कैसे चेक कर सकते हैं, जहाँ पे आपके जो भी इंटरनल कमांड होती है वो इंटरनल कमांड को या फिर जो इंटरनल फंक्शनलिटीज है उसको अब्यूज करके आप सर्वर के अंदर कैसे रीड और अपडेट कर सकते हैं उनके इंटरनल रिसोर्सेस को। सो SSRF की वल्नरेबिलिटीज चेक करते हैं। सो सबसे पहले मैं यहाँ पे लॉगिन कर लेता हूँ, जो हमने ऑलरेडी अकाउंट क्रिएट किया हुआ था। सो अगर आपने नहीं किया सो आप यहाँ से भी आप अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं गेट स्टार्टेड पे जाके। So email ID and password, then simply login. So login करने के बाद आपके पास डैशबोर्ड आ जाता है, जहाँ पे आपके डैशबोर्ड, यूजर और न्यू पोस्ट, पोस्ट, प्रोफाइल्स, ये सभी आपके पास ऑप्शंस आते हैं। सो, जैसे ही मैं न्यू पोस्ट में जाता हूँ, और जैसा कि पिछले वीडियोस में भी हमने देखा है कि जितनी भी आपकी वल्नरेबिलिटीज होती है उन सारी वल्नरेबिलिटीज के अंदर जो सबसे कॉमन पार्ट होता है वो होता है आपका इनपुट फैक्टर्स। सो जब भी आपको कुछ इनपुट वेक्टर्स मिलते हैं आप उन इनपुट वेक्टर्स में चेक कर सकते हैं हर वल्नरेबिलिटी। दैट्स मीन जहां पर भी आपके इनपुट करने का कुछ ऑप्शन होगा वहां पे कुछ ना कुछ वल्नरेबिलिटीज आप ट्राई कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं। सो फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे एंटर योर पोस्ट हेडलाइन आ जाता है कि आप यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हो कि फॉर टेस्ट फॉर SSRF, जो कि Server Side Request Forgery, author name, then posting date, and then यहाँ पे फाइल अपलोड करने के मेरे पास दो ऑप्शन है। The first one is by the URL and second one is by uploading any image. So try करते हैं फर्स्ट SSRF हम लोग कि कैसे हम सिर्फ URL के थ्रू SSRF को एग्जीक्यूट कर सकते हैं। सो यहाँ पे मैं सिंपली लिखता हूँ file and then slash E T C slash password. So Linux के अंदर बाय डिफॉल्ट है E T C password file में अगर यहाँ पे गेट कर लेता हूँ दैट्स मीन SSRF मेरा यहाँ पे एग्जीक्यूट हो जाता है, तो मैं और कमांड भी यहाँ पे एग्जीक्यूट कर सकता हूँ। सो चेक करने के लिए मैं सिर्फ ETC password करता हूँ और यहाँ पे इसको वेरीफाई करने के लिए इंस्पेक्ट एलिमेंट ओपन कर लेते हैं। इंस्पेक्ट एलिमेंट में आप नेटवर्क ऑप्शंस में जा सकते हैं। यहाँ पे आपके ब्राउजर्स पे अलग-अलग डिपेंड कर सकता है कि आपके, आप अभी क्रोम में कर रहे हैं या फिर फायरफॉक्स में कर रहे हैं या फिर ब्रेव के अंदर कर रहे हैं। सो आपके अलग-अलग ऑप्शंस हो सकता है, वो आप चेक कर सकते हैं कि आपके इंस्पेक्ट एलिमेंट में नेटवर्क ऑप्शंस कहाँ है।
सो नेटवर्क पे आने के बाद आता है कि perform a request to reload the page. So अभी हम रीलोड नहीं कर रहे, फाइल ईटीसी पासवर्ड है। यहाँ पे मैं सिर्फ अपलोड पे क्लिक कर रहा हूँ। जैसे ही अपलोड पे क्लिक करता हूँ यहाँ पे मेरे पास नोटिफिकेशन आता है कि URL file upload successfully and यहाँ पे मेरे पास दो ऑप्शंस आ जाते हैं, एक ऑप्शंस मेथड के थ्रू और एक गेट मेथड के थ्रू। सो गेट मेथड के थ्रू मैं यहाँ पे चेक करता हूँ कि इसका रेस्पॉन्स क्या है। So header cookies request and response. So response में यू कैन सी यहाँ पे मुझे एक यूआरएल मिलता है जहाँ पे मेरी फाइल अपलोड हुई हुई मिलती है और यहाँ पे कुछ टाइम स्टैम्प्स के साथ मेरी फाइल अपलोड कर देता है, जैसे कि 2023 0603 एंड जो उनका टाइम है 061103 और कुछ सेकंड्स के साथ। तो यहाँ पे ये रैंडम नंबर जनरेट करता है as per the date and time. So यहाँ पे मैं इस पे कॉपी कर लेता हूँ और न्यू टैब के अंदर इस इमेज को ओपन करते हैं। सो ऑब्वियसली ये वाली इमेज आपकी वर्क नहीं करेगी क्योंकि यहाँ पे हमने कोई इमेज अपलोड ही नहीं की। हमने यहाँ पे जो अपलोड किया है वो फाइल फंक्शनलिटीज के साथ में हम लोगों ने सिर्फ ईटीसी पासवर्ड यहाँ पे एग्जीक्यूट करवाया था। सो जैसे ही मैं इस यूआरएल पे विजिट करूँगा सो यहाँ पे जो मेरी इमेज है यहाँ पे मेरी अपने आप डाउनलोड हो जाएगी। सो डाउनलोड होने के बाद हम यहाँ पे एक्सट्रैक्ट करके देखते हैं। सो मैं यहाँ पे टर्मिनल के अंदर आ जाता हूँ and then C D downloads. So download करने के बाद जो भी मेरी फाइल है मैं उसको कैट कमांड की हेल्प से यहाँ पे एग्जीक्यूट करवा के देखता हूँ। सो यहाँ पे लेट से मेरे पास तीन फाइल है, आ, क्योंकि मेरे अभी तीन बार जब मैंने इसको रीलोड कर दिया तो तीन बार फाइल मेरी डाउनलोड हो गई। सो आप कोई भी फाइल यहाँ पे ओपन कर सकते हैं। जैसे मैं ये वाली फाइल को कैट करता हूँ, कैट करने के बाद एंटर करते हैं। सो यू कैन सी यहाँ पे मेरे पास जो आउटपुट आया है वो ईटीसी पासवर्ड का आया है। That's mean root, bin, daemon, ADM, chat, mail, operator, games and all. So SST. तो यहाँ पे मेरे पास जो डेटा आया है वो सर्वर साइड्स का जो रिस्पॉन्स है हमने उसको एब्यूज किया उस फंक्शनलिटीज को, और जो सर्वर साइड से आ रहे हैं हम इसको रीड अपडेट ये सारी चीज़ें कर सकते हैं जो कि हमारा ये है internal resources. So guys this is the like one method of SSRF. Next video में हम देखते हैं कि SSRF करने के लिए कुछ और तरीके या फिर फाइल अपलोड करके भी हम ये सारी चीज़ें कर सकते हैं या नहीं। सो, आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए टाटा बाय बाय।